Sura mere majjapamma daṭṭhāna veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Bharat में श्राद्ध चलते हैं। श्राद्ध का पाली में कोई अर्थ है या नहीं? दरअसल पाली में श्रय, शय या आधे रय या आधे शय आधे रय से या षटकोण वाले शय से बना हुआ कोई भी शब्द या कोई भी वाक्य नहीं मिलता। इसलिए श्राद्ध शब्द बहुत ज़्यादा पुराना नहीं है, नया है जब पाली भाषा को संस्कृत करके और संस्कृत नाम से एक नई भाषा पाली को मिक्स करके बदलकर बनाई गई। जो श्राद्ध शब्द है इसको हम बाद में देखेंगे कि इसका क्या अर्थ है। पहले ये देखें कि ये ओरिजिनल शब्द क्या है, जो मूल शब्द है, वर्ड है, वो क्या है। मूल शब्द है साध। साध का मतलब होता है सधारण, यानी कि खुद को कुछ धारण करना। जब व्यक्ति कुछ खुद धारण करता है तो उसको कहते हैं साध। और जो व्यक्ति कुछ धारण कर लेता है, अपने आप को धारण कर लेता है, या ये कह सकते हैं अपने आप को साध लेता है, उसको कहते हैं साधु। यानी साधु वह व्यक्ति है जो अपने आप को साध कर रखता है, अपने सारे राग उद्देश्य को, अपने सेंसेस को, अपने सेंसेशंस को, अपनी भावनाओं को अपने कंट्रोल में रखता है। तो ये जो दिन साध है, ये जो आते हैं सोलह दिन जो साध के आते हैं, ये क्या है और ये कैसे आते हैं? ये दरअसल अगर आप ध्यान से देखेंगे तो वत्सावास को लगभग ढाई महीने हो चुके हैं और वत्सावास को ढाई महीने बाद ये सोलह दिन का साध पड़ता है। और इस साध का मतलब है खुद को साधना। मगर इसमें जो साधते हैं वो जो नर हैं, खास तौर से जो पिता हैं, जो पितर हैं, जो पितु हैं, वही अपने आप को साधते हैं। इसलिए इसको पितर या पितु या पिति भी बोलते हैं। मातु नहीं बोलते, मिति नहीं बोलते, क्योंकि माता और मिति का और जो फीमेल का जो साधने का कार्यक्रम है वो इनके बाद आता है, जो अष्टमी नौमी दशहरे के दौरान में बोला जाता है। ये परंपराएं साधने की बुद्ध के बाद पड़ी, इसलिए बुद्ध के इतिहास में कहीं साध जैसा कोई शब्द जो आज की परंपरा में मिलता है या जिसको श्रद्धा कहते हैं या जिसको श्राद्ध कहते हैं, वो नहीं मिलता।
पाली के अंदर कोई श्रद्धा शब्द भी नहीं है, क्योंकि श्रेय से बना हुआ कोई शब्द ही नहीं है। इसलिए श्रद्धा या अंधश्रद्धा या श्राद्ध जैसा कोई शब्द पाली के अंदर नहीं है। फिर पाली के अंदर जो साध है, ये श्राद्ध कैसे बना, इसकी एक बड़ी मज़ेदार सी कहानी है। कहानी इसलिए मज़ेदार सी है क्योंकि पुराने समय में जब भिक्खु बारिश के समय, जब बारिश हुआ करती थी, तो प्रचार प्रसार के लिए, लोगों को साधना सिखाने के लिए, लोगों को धम्म सिखाने के लिए, लोगों को vipassana सिखाने के लिए नहीं जाते थे, बल्कि वो एक जगह ठहर कर खुद ही vipassana करते थे, खुद को साधते थे और उसको बोलते थे वत्सावास, यानी वर्षावास, वर्षा के दौरान में वास करना। क्योंकि भिक्खु लगातार चलते रहते हैं, उनका नियम है कि वो एक जगह ठहर नहीं सकते। पर बारिश में पुराने समय में उनकी मजबूरी होती थी, क्योंकि बारिश में कच्चे रास्ते होते थे, सड़कें सब पानी से भर जाया करती थीं, पगडंडियाँ हुआ करती थीं, कीड़े मकोड़ों का प्रजनन का समय होता था, जंगल में सांप वगैरह बहुत ज़्यादा निकलते थे, तो असुरक्षित माहौल रहता था। इसलिए साधना सीखेगा कौन? जब चारों तरफ बारिश हो रही है तो भिक्खु सिखाएगा किसको और सीखेगा कौन? ये जो समण जैन हैं उनका भी यही कार्यक्रम हुआ करता था। वहाँ भी वर्षावास, जिसको चतुर्मास करके, चातुर्मास करके बोला जाता था, चौमासा करके बोला जाता था, क्योंकि चौमासा चार महीने का बारिश का समय होता था। तो साध के अंदर, साधना के अंदर व्यक्ति गंजे होते थे, यानी मुंडा होते थे, अपने बालों को कटाते थे, क्योंकि साधना में बाल दिक्कत करते हैं, पैदा करते हैं, और बारिश के दिनों में जो स्किन की डिसीज है वो जल्दी पकड़ लेती है, इसलिए साफ सफाई के दौरान में, साधना के दौरान में गंजे हुआ करते थे जो लोग साधना में बैठते थे। अधिकतर लोग छोटे-छोटे बाल रखा करते थे, मेल की बात कर रहा हूँ। और खाना खाते थे एक टाइम, क्योंकि जो साधना में बैठे हैं वो एक टाइम खाना खाते थे। तो साधना के दौरान में भिक्खु जो साधना में बैठे हैं उनको भी खाना चाहिए, क्योंकि अब वो चारिका नहीं करते, अब वो पिंड चारिका नहीं करते। पिंड बोलते हैं लड्डू को, पिंडी बोलते हैं पंजाब के अंदर आज भी, और पिंड माने गांव भी होता है। तो पिंडचारी का मतलब गांव की चारिका करना, गांव में जाना, या पिंडपात का मतलब है कि जो लड्डू हैं उनको इकट्ठा करना संघ के लिए, संघ के भोजन के लिए। जो पिंडपात बोला बोलते हैं या पिंडीपात बोलते हैं, वो चावल को छोटे-छोटे लड्डू बनाकर रखना या खाना, उसको पिंडीपात बोलते हैं या पिंडी भी बोलते हैं। तो उस समय भिक्खु चारिका के लिए भी नहीं जा पाते थे, क्योंकि बारिश का समय था। तो जहां भिक्खु ठहरते थे उसके आसपास के लोगों का ये कर्तव्य होता था कि वो साधना सीखें और भिक्खुओं को खाना भी पहुंचाएँ। पर उधर चूँकि सभी लोग नहीं जा सकते, मौसम बड़ा ख़राब रहता है, बारिश का रहता है, तो करें क्या? तो one by one by one by one नियम बना कि जिसके पितर, जिसके घर में कोई व्यक्ति जिस दिन एक्सपायर हुआ है, जो हेड है, जो स्त्री है, उस दिन वो साधना करेगा। अपने जितने भी पितु हैं, मातु हैं, महापुरुष हैं, जो उस परिवार में रहने वाले लोग हैं, उनके अच्छे कामों की साधना करेगा, उनको साधेगा, उनको याद करेगा, vipassana करेगा, धम्म सीखेगा और खाना लेके जाएगा भिक्खु संघ को, खाना खिलाएगा। इसको बोलते हैं संघदान, पिंडदान। तो ये संघदान और पिंडदान वहाँ की परंपरा है, जब भिक्खुओं के लिए खाना लेकर जाता था वो व्यक्ति। तो ऐसे गांव में बहुत सारे व्यक्ति होते थे जिनका इक्यासी को पड़ता था, क्योंकि पहले जो संख्या थी इक्यासी या तृतीया या चतुर्थी या पंचमी या एकादशी या बारहदशी या पूर्णिमा, पूर्णमासी या अमावस, ये डेट पड़ा करती थी। इन्हीं के नाम से कैलेंडर होता था, क्योंकि चंद्रमा के घटने बढ़ने से कैलेंडर बनता था। तो गांव में या आसपास के गांव में जिनके भी लोग महीने की पहली तारीख, यानी कि जब चंद्रमा दिखाई देने के बाद में निकलता है, जिसको इक्यासी बोलते हैं, तो उस इक्यासी वाले दिन जिन जिन लोगों के परिवार में बुजुर्ग एक्सपायर हुए या गए या निब्बान प्राप्त किया, वो उनकी याद में साधना करते थे और खाना बनाकर बिहारों में देते थे और संघदान करते थे। उसके बाद जो द्वादशी आती है, दूसरा दिन आता है महीने का, या तृतीया आती है, या चतुर्थ आती है, या पंचमी आती है, या छठ आती है, या सप्तमी आती है, या अठवीं आती है, या नौवीं आती है, या दसवीं आती है, या एकादशी आती है, या एक ही द्वादश आता है, या तेरहवीं आती है, या चौदस आता है, उसके हिसाब से सब लोग अपने अपने दिन बांट लेते थे। और किसी को अगर अपना दिन याद ना हो तो वो सोलहवें दिन खाना खिलाता था। इससे लगभग तीन महीने पूरे हो जाते थे और तीन महीने पूरे होने में लोग साधना भी करते थे और संघदान भी करते थे और भिक्खुओं को संघदान के तहत में खाना भी मिलता था। ये परंपरा वहाँ की है। भिक्खु चले गए भारत छोड़कर, कुछ मार दिए, कुछ बदल गए, कुछ भ्रष्ट हो गए, कुछ को पता ही नहीं क्या है क्या नहीं है, कुछ परंपराओं में ढल गए, कुछ अलग-अलग तरह के जो भगवा कपड़े पहनकर अलग-अलग मतों में चले गए, पर हैं सारे के सारे लगभग उसी परंपरा के। तो लोगों ने पिंडदान, संघदान, भोजन दान देना नहीं छोड़ा और लोग उन जगहों पर जहां भिक्खु रहते थे वहां संघदान, पिंडदान, भोजन दान देने के लिए आते थे।
तो लेने वाले भी होने चाहिए। अगर कोई फ्री में देने आ रहा है और लेने वाला भिक्खु नहीं है तो भिक्खु की जगह कोई और है, तो वो उसी को जो भगवा कपड़ा पहनता था उसी को देके चले जाते थे। फिर परंपरा बन गई, अगर फ्री में किसी को खिलाने वाले को ऐतराज नहीं है तो फ्री में खाने वाले को क्या ऐतराज होगा। परंपराएं मजबूत हो गई और साध से श्राद्ध बन गया। और श्राद्ध का मतलब संस्कृत भाषा में कहा कि ये श्रद्धा है, यानी कि ये आपकी अपनी श्रद्धा है। श्रद्धा का पाली के अंदर कोई शब्द नहीं है। जो सद है, जिसको बोलते हैं सद्धिंग या सद, उसका मतलब होता है साथ या अनुकूल। सद्धिंग माने होता है साथ साथ, तो सद या साध का मतलब होता है साथ साथ, पर श्रद्धा कोई शब्द नहीं है। पर श्राद्ध बन गया और परंपराएं चल निकली। और क्या परंपराएं बनी कि आपके पिता को अगर खाना यहाँ से नहीं दिया तो वहाँ उनकी आत्मा तड़फेगी। ये बड़े कमाल की बात है कि जब सिस्टम ऐसा बनाया गया है या बताया गया है कि कोई व्यक्ति जो मरता है वो तुरंत ही पुनर्जन्म लेता है। जब पुनर्जन्म ले लिया तो फिर तड़फेगा कौन, फिर खाना किसको चाहिए, फिर पैसा किसको चाहिए, फिर भोजन किसको चाहिए, फिर किसकी आत्मा की तृप्ति के लिए। जो बुद्ध धर्म है या बुद्ध के अकॉर्डिंग जो लोग हैं या पुरानी जो सिस्टम है उसमें कहीं इन चीज़ों का जिक्र नहीं है। पर जो सिस्टम आज चलता है वो भी क्वेश्चनेबल है कि जब व्यक्ति तुरंत जन्म ले लेता है किसी दूसरे नियम के अनुसार, जो बुद्ध के नियम नहीं है उनके उलट जो नियम है, तो फिर खाना दाना पानी किसके लिए? पर देने वाले देते हैं और लेने वालों को क्या ऐतराज़ है? अगर देने वाले को ऐतराज़ नहीं है, अगर लेने वाला ऐतराज़ करे तो उसको मूर्ख कहेंगे। इसलिए जो दे रहा है और जो ले रहा है वो अपनी खुशी से अपने हिसाब से ले रहा है और दे रहा है। इसको साध बोलते हैं, इसको बाद में श्राद्ध करके बोलने लगे। क्योंकि पुराने बुद्ध के समय में जो भारत था वो मातु प्रधान या मिति प्रधान या माता प्रधान था, इसलिए जो बाद में सिस्टम बना जिसको श्राद्ध बोलते हैं, उसमें कहीं मातु या माता या जो माँ है उसके नाम से कोई श्राद्ध का सिस्टम नहीं है। सिर्फ पितर के नाम से होता है, पिता के नाम से होता है, क्योंकि जो वमण लोग हैं उन्होंने यहाँ सिस्टम जो माता प्रधान था उसको पिता प्रधान बनाया। इसका मतलब ये जो सिस्टम है ये बाद में बनाया गया है। आज भी जहाँ जहाँ सारे के सारे भिक्खु हुआ करते थे और भिक्खु रहा करते थे और जहाँ भिक्खु संघ में वर्षावास वर्षावास चार महीने का चतुर्मास किया करते थे, वहाँ आज भी लोग जाते हैं, आज भी भोजन दान के लिए वो पहुँचते हैं। वो जगह बड़ी खास जगह है, जैसे बौद्ध गया सबसे बड़ा स्थान है। हालाँकि उसको संबोधि नगर बोलते हैं क्योंकि वहाँ संबोधि प्राप्त हुई थी। बाद में गया सुर करके उसको बोला गया। गया सुर का मतलब है कि कोई सुर था जो चला गया, इसलिए उसको गया सुर नाम से जानने लगे। बाद में खाली गया रह गया, यानी bodhi के लिए, बुद्ध के लिए ही कहा होगा कि गया सुर, यानी कि सुर यहाँ से चला गया। तो आज भी जो बौद्ध गया है वहाँ सबसे ज़्यादा लोग मुक्ति के लिए, मोक्ष प्राप्त करने के लिए, साल्वेशन के लिए वहाँ जाते हैं और खाना दान करते हैं, पिंड दान करते हैं। अब तो पैसे का और, और सोने चांदी का रूप बन गया है, दान करते हैं इसलिए कि उनके जो पितर हैं, उनके जो पिता हैं, उनको कहीं मुक्ति मिल जाए, जबकि उन्हें पता नहीं कि उनके साथ क्या हुआ क्या नहीं हुआ। एक घटना है बड़ी मज़ेदार सी बुद्ध के समय की, जो बताते हैं कि एक व्यक्ति जो बड़ा अच्छा पैसे वाला था, धनवान था, वो मर जाता है। उसका जो बेटा है वो उसकी राख को गड़े में भरकर, जो घड़ा होता है, मटका होता है, उसमें भरकर लेके जाता है बुद्ध के पास और कहता है बुद्ध से कि इनकी मुक्ति का द्वार खोल दो आप, इनकी मुक्ति का रास्ता खोल दो, कुछ भी करो, कोई जंतर मंतर कुछ भी करो, इसकी मुक्ति का राग जो मेरे पिता हैं उनकी मुक्ति, ताकि स्वर्ग में उनको आनंद मिले और उनको कोई कष्ट ना हो, ऐसा कर दो। बुद्ध ने देखा कि ये मानेगा नहीं, ये बड़ा अंध भक्त हो चुका है, इसको कुछ समझ नहीं है, इसको लगता है कि कोई व्यक्ति मरने के बाद में स्वर्ग में जाके मुक्त होता है तो उसको कुछ किया जा सकता है, या कोई स्वर्ग होता है, कोई नरक होता है। तो बुद्ध ने कहा ठीक है, दो मटके लेके आओ। दो मटके वो लेके आया। एक मटके में बुद्ध ने कहा कि इसमें कंकड़ पत्थर भर दो और दूसरे मटके में कहा कि इसमें देसी घी भर दो। दोनों मटके उसने भर दिए। बड़ा खुश हुआ कि बुद्ध जैसे ज्ञानी उसके पिता को स्वर्ग में रास्ता खोलेंगे, स्वर्ग में पहुंचाएँगे और उनको मुक्त करेंगे और वहाँ स्वर्ग में वो आनंद करेंगे। फिर जो बुद्ध हैं उनको उस व्यक्ति को रिवर के पास ले गए और कहा कि दोनों मटके रिवर में रख दो। दोनों मटके जो नदी में उसमें रख दिए गए, पानी ऊपर से चल रहा था। बुद्ध ने कहा कि दोनों मटके फोड़ दो। दोनों मटके फोड़े, जिसमें पत्थर थे वो पत्थर सारे नीचे बैठ गए और जिसमें घी था फूटने के बाद में वो ऊपर आके तैरने लगा। तो बुद्ध ने कहा कि देखो, तुम्हारे पिता के जो कर्म हैं, जो कर्म खराब होंगे वो उनको लेके डूब जाते हैं और जो कर्म अच्छे होते हैं वो तैर के ऊपर आ जाते हैं। इसी प्रकार व्यक्ति के कर्म ही व्यक्ति को जीवन से मुक्त कराते हैं, दुखों से मुक्त कराते हैं। अगर कर्म अच्छे करेंगे तो वो तैरेगा और कर्म अगर खराब करेंगे तो वो डूबेगा। तो पहले नंबर पर बौद्ध गया है, दूसरे नंबर पर बनारस, काशी या जिसको सारनाथ बोलते हैं वहाँ पर, क्योंकि बुद्ध ने अपना पहला ज्ञान वहाँ दिया था तो बहुत सारे भिक्खु वहाँ रहते थे।
और दो तीसरा नंबर है बुद्धनाथ का, जिसको बोधिनाथ या बद्रीनाथ कहते हैं। चौथा नंबर है पैयाराज, प्रयागराज या इलाहाबाद का। पांचवा नंबर है थनेसर का, जो कुरुक्षेत्र में कुरुक्षेत्र में, जिसको कुरुक्षेत्र के नाम से बोला जाता है। छठा नंबर है मथुरा का, जिसे महाथेरा ठान बोलते हैं, जो उत्तर प्रदेश में है। और सातवां नंबर है जगन्नाथ का, पुरी का, यानी उड़ीसा के अंदर जो जगन्नाथ पुरी है। ये सात जगह ऐसी हैं जहाँ ज़्यादातर लोग जाते हैं और वहाँ जाकर वो साधना और ध्यान करने वाले लोगों को पिंडदान, पिंडपात, भोजनदान कराते हैं। आज भी ये परंपरा जारी है। भिक्खु नहीं है पर खाने को देने की, खाना देने की, पिंडपात कराने की और पिंडचर्या कराने की परंपरा आज भी उनके लिए चलती है। तो ये साध का मतलब है, अगर आपको साध करना है अपने महापुरुषों का और साधना करनी है तो आपको बुद्ध विहार जाना पड़ेगा या आपको घर में करना पड़ेगा और आपको साधना करनी पड़ेगी। आपको अपने महापुरुषों के माता पिता के अच्छे अच्छे गुण याद करना पड़ेगा और ना केवल याद करने होंगे, उनको जीवन में ढालना भी होगा, तो आपकी साधना अच्छी हो सकती है। संघं नमामि, संघं नमामि, संघ नमामि। आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
धम्मं शरणं गच्छामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
संघं शरणं गच्छामि।
संघं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
साधु साधु साधु।